हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं C plus plus output के बारे में कि हम C plus plus के अंदर output कैसे प्रिंट कराते हैं, उसके लिए हम क्या कोड लिखते हैं, वो आज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि हम C plus plus के अंदर अपना बेसिक प्रोग्राम कैसे लिखते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं चेकआउट करी है तो आप प्लीज़ उस वीडियो को जाके चेकआउट करें, जिससे कि आपको हर एक लाइन का जो इसको मीनिंग जो समझ में आ जाएगा कि हमें बेसिक किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट पड़ती है C plus plus program को लिखने के लिए, या फिर C plus plus program के अंदर के अंदर हमें क्या क्या बेसिक जो कीवर्ड्स होते हैं वो चाहिए होते हैं। सो आप प्लीज़ उस वीडियो को जाकर चेकआउट करें। तो यहाँ पे मैं अपने एक विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर हूँ। यहाँ पे मैंने अपने बेसिक प्रोग्राम ले, ले रखा है। यहाँ पे ये जो प्रोग्राम है हमें हेलो वर्ल्ड प्रिंट करके दिखाएगा, ठीक है। तो C plus plus में output प्रिंट करने के लिए आपको सबसे पहले सी आउट कीवर्ड का यूज़ करना पड़ता है, या फिर आप इसको बोल सकते हैं ऑब्जेक्ट का यूज़ करना पड़ता है विद इंसर्शन ऑपरेटर्स के साथ। उसके बाद ही आपको यहाँ पे अपना output जो भी प्रिंट कराना है उस स्टेटमेंट को आपको यहाँ पे लिखना है डबल कोट्स के अंदर, ठीक है। अगर मैं आपको इस प्रोग्राम को रन करा के दिखाऊं तो ये हेलो वर्ल्ड जो है प्रिंट करेगा, ठीक है। जो हमारा output है इस प्रोग्राम को वो है हेलो वर्ल्ड। आप इस स्टेटमेंट को नंबर ऑफ टाइम्स लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहो उसे तीन बार लिख सकते हैं, अगर आपको चाहो पाँच बार लिखना है तो आप उसे पाँच बार भी लिख सकते हैं, ठीक है। मैं वापस अपने प्रोग्राम को यहाँ पे रन करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे इसको तीन बार यहाँ पे टाइप करा तो यहाँ पे मेरे पास तीन बार आउटपुट्स आ गए। आप देख सकते हो हेलो वर्ल्ड, हेलो वर्ल्ड। इसको मैं यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस देता हूँ सो आपको यहाँ पे जो है रीडिंग में आसानी रहे। सो आप देख सकते हो यहाँ पे कि हेलो वर्ल्ड जो अपने, अपने पास जो है तीन बार आ गया। यहाँ पे हेलो वर्ल्ड, यहाँ पे भी हेलो वर्ल्ड और यहाँ पे भी हेलो वर्ल्ड। तो हमने यहाँ पे इस लाइन को तीन बार प्रिंट कराया और तीन बार ही हमारा जो output प्रिंट हो गया। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन होगा कि ये जो output है ये तो हमने तीन रोज़ के अंदर प्रिंट करवाई है स्टेटमेंट, लेकिन जो output है ये वाला ये एक ही रो में आया है। यहाँ पे हमने कोड तीन लाइन में लिखा है लेकिन जो output है वो एक ही लाइन में आया है। तो ऐसा क्यों? ये जो हमारा जो लिखने का पर्पस है यहाँ पे तीन लाइन का, इसका मतलब है कि हम जो कोड को रीडेबल बना रहे हैं। अगर आप इस कोड को ऐसे लिखोगे, ठीक है, तो तब भी हमारे जो output पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला, तब भी हमारा output जो सेम आएगा। देख सकते हो यहाँ पे आप जो output है अपना यहाँ पे सेम आया है। चाहे आप कोड को तीन लाइन में लिखो या फिर आप कोड को एक लाइन के सिंगल लाइन में लिखो, आपका जो output है वो सेम रहेगा। अगर आपको ये आप ये चाहते हो कि जो अपना output है वो डिफरेंट डिफरेंट लाइंस के अंदर आए, मीन्स मल्टीपल लाइंस के अंदर आए, तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो उसके लिए आपको जो है एक न्यू लाइन जो इंसर्ट करनी होगी या फिर न्यू लाइन जो आपको ऐड करनी होगी। मीन्स जब आपकी ये स्टेटमेंट प्रिंट हो जाए उसके बाद जो अगली स्टेटमेंट है वो न्यू लाइन में प्रिंट हो, तो आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे कि आपकी जो नेक्स्ट स्टेटमेंट है वो न्यू लाइन में प्रिंट होके आए। तो उसके लिए क्या होता है कि C plus plus में उसके लिए हमारे पास एक करेक्टर होता है स्लैश एन।
ठीक है। सो स्लैश एन क्या कर देता है, आपकी जैसे ही ये लाइन जो प्रिंट होगी यहाँ पे, उसके बाद जो आपका जो पॉइंटर होगा वो नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। मीन्स जो आपकी जो ये स्टेटमेंट है वो नेक्स्ट लाइन में प्रिंट होके आएगी। इसके बाद यहाँ पे लाइन ब्रेक हो जाएगी और स्लैश एन आपको नेक्स्ट लाइन में ले आएगा। ठीक है, हम इसको एक बार फिर से रन करके देखते हैं। रन कोड, तो देख सकते हो आप यहाँ पे जो आपका output है वो तीन वो न्यू लाइंस के अंदर आए हैं, hello world, hello world, hello world. ठीक है, लेकिन लास्ट टाइम हमारे पास जो output था वो सिंगल लाइन में आ रहा था, यहाँ पे हमारे पास जो output है वो मल्टीपल लाइंस में आ रहा है। तो हम जो यहाँ पे स्लैश एन जो की हेल्प से ये, ये जो कोड को इसको अचीव कर सकते हैं। एक और तरीका होता है आप अपने पास न्यू लाइन में अपने output को लिखने का, वो होता है एंड एल। ठीक है, तो आपको यहाँ पे एंड एल करना है, आपको वापस से अपने इंसर्शन ऑपरेटर यूज़ करना है एंड उसके बाद एंड एल। ठीक है, सो आपको अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आपको इसका भी, इसकी भी हेल्प से आप जो है न्यू लाइन में अपने output को प्रिंट करा सकते हो। सो वापस से हम यहाँ पे कोड को रन करके देखते हैं। सो रन कोड, जो हमारा जो output है वो सेम जो है मल्टीपल लाइंस के अंदर आ रहा है, जैसा हम यहाँ पे हमने कोड को एग्जीक्यूट कराया या फिर कोड को जिस जिस टाइप से हमने यहाँ पे लिखा है उस टाइप से ही हमारा जो output है वो प्रिंट होके आ रहा है। सो चाहे तो आप एंड एल का यूज़ कर सकते हो विद इंसर्शन ऑपरेटर, या फिर आप सिंपल स्लैश एन का जो यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। आप इनमें से कोई सा भी तरीका जो अपना यूज़ कर सकते हो नेक्स्ट लाइन के अंदर प्रिंट कराने के लिए। ठीक है, अगर एक चीज़ और यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ एक बार यहाँ से। अगर आप चाहते हो कि इस स्टेटमेंट के बाद, इस लाइन के बाद हमारे पास एक ब्लैंक लाइन प्रिंट होके आए यहाँ पे, मीन्स यहाँ के इसके बाद हमारे पास एक ब्लैंक लाइन आए और उसके बाद हमारे पास दो output आए हैं, hello world hello world. Means इस टाइप से आप चाहते हो पहले हेलो वर्ल्ड फिर ब्लैंक लाइन फिर हेलो वर्ल्ड फिर हेलो वर्ल्ड। मीन्स आप यहाँ पे इनके बीच में एक ब्लैंक लाइन इंसर्ट करना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको दो बार स्लैश एन यहाँ पे लिख देना है, slash N slash N. First slash N क्या करेगा, आपको नेक्स्ट लाइन में ले जाएगा, एंड सेकंड सिलेक्शन स्लैश एन आपको और नेक्स्ट लाइन में ले जाएगा। मीन्स आपके यहाँ पे सेवन्थ रो में आ जाएगा। फर्स्ट से आप रो नंबर सिक्स में आओगे, सेकंड स्लैश एन से आप रो नंबर सेवन में आओगे। तो देखते हैं अपने कोड को एग्जीक्यूट करके यहाँ पे। सो रन कोड, सो आप देख सकते हो हम फर्स्ट हमारे पास हेलो वर्ल्ड आ गया, उसके बाद ब्लैंक लाइन आ गई यहाँ पे, देन हमारे पास हेलो वर्ल्ड और हेलो वर्ल्ड। सो इस तरीके से जो आप इस टाइप की फंक्शनलिटी को जो अचीव कर सकते हो। सो I hope आपकी वीडियो पसंद आई हो। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।